गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा की एक्सरसाइज 1.1 शुरू करेंगे। इसमें जो प्रथम प्रश्न है वो ये है कि उचित गुणधर्मों के उपयोग से निम्न का मान ज्ञात कीजिए। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हमारी जो संख्या है वो है माइनस दो बटा तीन गुना तीन बटा पाँच प्लस पाँच बटा दो माइनस तीन बटा पाँच गुना छः। इसमें आप देख पाएंगे कि ये तीन बटा पाँच यहाँ भी है और यहाँ भी है। सबसे पहले तो हम इसे अलग अलग पदों में बांट देते हैं। जैसा आप देख रहे हैं ये दोनों आपस में गुना हो रहे हैं, तो इन्हें हम पहले हल करेंगे। इसी प्रकार से ये दो संख्याएं भी आपस में गुना हो रही हैं, इन्हें हम पहले हल करेंगे, ये बाद में क्योंकि ये अकेला है। तो इसके लिए मैं देख पा रहा हूं कि यहाँ भी तीन बटा पाँच है और यहाँ भी तीन बटा पाँच है। इन दोनों संख्याओं को हम, इन दोनों जोड़ों को हम इकट्ठा लिख रहे हैं। माइनस दो बटा तीन गुना तीन बटा पाँच, दूसरा ये वाला माइनस तीन बटा पाँच गुना एक बटा छः। ये पाँच बटा दो प्लस वाला अलग से रह गया, इसे हम बाद में लिख रहे हैं। अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ भी तीन बटा पाँच है और यहाँ भी तीन बटा पाँच है, तो इन दोनों जोड़ों में से मैं तीन बटा पाँच को कॉमन ले लेता हूँ। कॉमन का मतलब जो यहाँ भी है और यहाँ भी है उसको एक ही बार बाहर लिख दिया। अब यहाँ से तीन बटा पाँच बाहर चला गया तो हमारे पास बाकी बच गया माइनस दो बटा तीन, और यहां से तीन बटा पांच बाहर चला गया तो बाकी बच गया ये माइनस और ये है एक बटा छह, माइनस एक बटा छह। ये तीन बटा पांच हम बाहर एक बार कॉमन ले चुके हैं इसलिए दोबारा नहीं लिखेंगे। ये बन गया माइनस एक बटा छह, पांच बटा दो को हम ऐसे का ऐसा ही लिख लेंगे, इसे बाद में हल किया जाएगा। तीन बटा पांच गुना, अब हम पहले ब्रैकेट को हल करेंगे। तीन और छह ये बटे वाली संख्या है, इसकी दोनों हरों का लघुत्तम, तीन और छह का जो लघुत्तम होगा वो होगा छह। इसको नीचे वाली संख्या से भाग करेंगे, जो उत्तर आएगा उसे ऊपर वाली से गुना करेंगे। छह को तीन से भाग किया, हमारे पास आया दो, दो को ऊपर माइनस दो से गुना कर दिया तो हमारे पास आ गया माइनस चार। दोबारा देख लो, छह को तीन से भाग करने पे आता है दो, दो को ऊपर माइनस दो से गुना करने पे आया माइनस चार, माइनस का निशान था माइनस। छह को छह से पहले भाग करेंगे, छह को छह से भाग करके आया एक, उस एक को ऊपर एक से गुना कर दिया तो ये आ गया एक प्लस पांच बटा दो, ऐसे ही लिख लेंगे। इसके बाद तीन बटा पांच गुना माइनस माइनस प्लस चार और एक पांच, साइन माइनस का बटा छह।
प्लस पाँच बटा दो। यहाँ जब हम इसको हल करेंगे तो ये पाँच से ये पाँच कट जाएगा, तीन से छः कट जाएगा, तीन दूनी छः। ये हमारे पास आ गया माइनस एक बटा नीचे बच गया दो प्लस पाँच बटा दो। इनकी हरें एक जैसी हैं तो हम हरों को इकट्ठा लिख सकते हैं। दो को दो से भाग किया एक एक को ऊपर माइनस एक से गुना किया माइनस एक, प्लस दो को दो से भाग किया एक एक को ऊपर पाँच से गुना किया पाँच। माइनस प्लस माइनस, पाँच में से एक निकाला चार, हासिल साइन बड़ी रकम का प्लस बटा दो, चार दो से कट गया दो तो हमारा जो उत्तर आएगा वो आ जाएगा दो। इसी प्रकार से इसका दूसरा भाग भी है। आपकी सुविधा के लिए मैंने इसे पहले हल करके रखा है। ये था दो बटा पाँच गुना माइनस तीन बटा सात माइनस एक बटा छह गुना तीन बटा दो प्लस एक बटा चौदह गुना दो बटा पाँच। इसमें से आप देखेंगे ये दो बटा पाँच और ये वो दो बटा पाँच कॉमन है, तो हम इस संख्या को यहाँ और इस संख्या को भी इसके साथ लिख देंगे। और ये जो बाकी बच गई हमारे पास माइनस एक बटा चार, अब ये कैसे आया मैं आपको दिखाता हूँ। ये तीन से ये छह कट गया, तीन दूनी छह, तो ये आ गया माइनस एक गुना एक माइनस एक और दो गुना दो चार। अब यहाँ पर दो बटा पांच यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो हमने इसको फिर से कॉमन ले लिया और एक ब्रैकेट डाल दी। दो बटा पांच इस संख्या में से दो बटा पांच बाहर चला गया तो ये आ गया माइनस तीन बटा सात। यहाँ से दो बटा पांच बाहर कॉमन चला गया तो बाकी बच गया एक बटा चौदह, इसे हमने ऐसे ही उतार दिया। दो बटा पांच कॉमन था, अंदर चौदह और सात का लघुत्तम आया चौदह, नीचे वाली से भाग चौदह को सात से भाग किया दो, दो को ऊपर माइनस दो से गुना कर दिया, माइनस तीन से गुना कर दिया तो ये आ गया माइनस छह प्लस चौदह को चौदह से भाग किया एक, एक को ऊपर एक से गुना कर दिया तो हमारे पास आ गया एक, माइनस एक बटा चार को ऐसे ही लिख दिया, दो बटा पांच को ऐसे ही लिखा, माइनस प्लस माइनस छह में से पांच निकाला एक, साइन बड़ी रकम का बटा चौदह माइनस एक बटा चार। यहां फिर से दो से चौदह कट जाएगा, दो सते चौदह, पांच से पांच कट जाएगा तो हमारे पास ऊपर बच गया माइनस एक और नीचे बच गया सात, माइनस एक बटा चार। इनका लघुत्तम लेंगे तो सात और चार का लघुत्तम होता है अट्ठाईस, अट्ठाईस को सात से भाग करेंगे तो आएगा चार, चार को ऊपर एक से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा चार, सात में माइनस, यहाँ भी माइनस, अट्ठाईस को चार से भाग किया सात, सात को ऊपर एक से गुना करेंगे तो सात, माइनस माइनस प्लस सात और चार ग्यारह बटा अट्ठाईस, ये हमारा उत्तर आ गया।